नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel bazar ke pandit में। तो दोस्तों, हाल फिलहाल में आपने देखा होगा कि अभी मैंने थोड़े दिन पहले एक बैंकिंग स्टॉक का वीडियो बनाया था। वहां पे देखिएगा बताया था कि कौन से बैंकों में मोमेंटम आने वाला है। तो ऑलरेडी उन बैंकों में मोमेंटम आ चुका है। इससे पहले अगर आप देखेंगे तो रिलायंस इंडस्ट्री में पंद्रह दिन पहले बताया था कि फिफ्टीन डेज में स्टॉक में मोमेंटम आएगा, तो फोर टू फाइव परसेंट momentum वहां पे भी आपको देखने को मिला। अब दो बैंकों के बारे में बात करेंगे इस पर्टिकुलर वीडियो में जिसमें स्ट्रॉन्ग फंडामेंटल हैं और इन पे जो अपडेट आने वाली है वो विद इन सेवन डे में आने वाली है। कितने दिन में? विद इन सेवन डे में। तो आपको इन बैंकों पे फोकस करना है। दूसरी चीज क्या है कि अगर आपके पास ऑलरेडी ये बैंक हैं तो आपको वेट एंड वॉच करना है, क्योंकि आपको पता है कि यहाँ पे जो फंडामेंटल है बहुत ही अच्छे हैं, बहुत ही अच्छा बैंक है। और मैं एक एक करके दिखाऊंगा कि किस तरीके से बैंक ने आराम से 50 से 60% का मोमेंटम दिया है इस पर्टिकुलर रिसेशन में, इस पर्टिकुलर अगर आप देखेंगे डाउन ट्रेंड मोमेंटम में, और बहुत कम गिरावट देखने को मिली है और एकदम फेयर वैल्यूड स्टॉक है, क्योंकि स्टॉक का पी केवल 7.69 के आसपास है। कितना है? 7.69 के आसपास है। तो आप देख सकते हैं डिविडेंड यील्ड भी देखेंगे तो 2.45 के आसपास है और अच्छा आरओआई 9% का देखने को मिल रहा है, यानी कि अप्रॉक्स अगर आप देखेंगे तो आपके एफडी के रिटर्न से यहाँ पे डबल देखने को मिल रहा है। और सबसे शानदार बात है कि कंपनी के प्रॉफिट और रेवेन्यू किस तरीके से बढ़े हैं, तो चेकआउट कर लीजिए। ये चार क्वार्टर हैं, 8000 करोड़ थे, फिर 17,000 हुए, फिर 18,000 हुए, फिर 19,000 करोड़ हुए। तो आप समझ सकते हैं कि कंपनी बैंक पूरी तरीके से ग्रोइंग फेज में देखने को मिल रहा है और हो सकता है इस बार भी आपको अच्छे यहाँ पे रिटर्न देखने को मिले, अच्छे नेट प्रॉफिट देखने को मिले, यानी कि जो क्वार्टर के रिजल्ट आने वाले हैं देखिएगा यहाँ पे भी कंसिस्टेंट परफॉर्मेंस देखने को मिल रही है। केवल लास्ट में थोड़ा सा डिप आया था और उस समय सारे बैंकों में ही छोटा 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 डिप आया था, जैसा कि आपको देखने को मिला होगा। इसके अलावा सबसे अच्छी बात क्या है बैंक की, तो बैंक के कैश फ्लो, बैंक की स्ट्रेंथ को बताते हैं। तो बैंक के कैश फ्लो अगर आप देखेंगे तो मार्च 2021 से अगर आप देखेंगे तो मार्च 2022 में यहाँ पे पूरी तरीके से चेंज हो चुके हैं, पूरी तरीके से चेंज हो चुके हैं। ये सबसे अच्छी बात है। फिर आगे अगर आप बात करेंगे प्रमोटर की, तो प्रमोटर शानदार हैं। एफ I S देखेंगे तो एफ I S शानदार हैं। डी I S देखेंगे तो उसमें इंक्रीमेंट हुआ है। तो यहाँ पे भी आपको कोई भी दिक्कत देखने को नहीं मिलेगी और पब्लिक की जो होल्डिंग है वो कम हुई है, सबसे अच्छी बात ये है।
आगे अगर आप बात करेंगे तो बैंक का नाम है बैंक ऑफ बड़ौदा और ये सेकंड देखिएगा पब्लिक सेक्टर का सेकंड लार्जेस्ट बैंक है। और आप देखिए पूरी तरीके से वर्क कर रहा है, जिसमें देखिएगा लास्ट मैंने एस बी I N बताया था, वहां पे देखिएगा क्या शानदार मोमेंटम आया है और 500 का लेवल भी क्रॉस हो चुका है। अगर आप देखेंगे पिछले सात दिनों में तो इतना ही पावर ये भी रखता है। अब अच्छी अपडेट क्या आने वाली है, 30 जुलाई को इनके रिजल्ट आने वाले हैं, तो रिजल्ट की एक्सपेक्टेशन है कि रिजल्ट अच्छे आएंगे। तो रिजल्ट अगर अच्छे आते हैं तो इन स्टॉक्स में भी देखिएगा सात दिनों में थोड़ा थोड़ा मोमेंटम दो तीन परसेंट चार परसेंट जो भी देखने को मिलता है वो आपको देखने को मिलेगा। तो इस पर्टिकुलर बैंक पे पहला फोकस करिएगा। सेकेंड बैंक अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे अगर आप चेकआउट करेंगे तो इनके रेवेन्यू तो आपने देख ही लिए बैंक ऑफ बड़ौदा के, और इन्होंने छः महीने में अगर आप चेकआउट करेंगे तो काफ़ी बढ़िया रिटर्न भी बना के दिए हैं आपको 25% के आसपास। तो सेकेंड बैंक जो मैं बात कर रहा हूं उसमें देखिएगा मार्केट कैपिटल 41,000 करोड़ है और अगर आप देखेंगे तो इस बैंक ने भी अप्रॉक्स पैसा डबल किया है। अगर आप चेक करोगे लो से 52 वीक लो से अगर आप देखोगे तो अप्रॉक्स पैसा डबल किया है। करंट प्राइस 230 के आसपास है। स्टॉक का पी फेयर वैल्यूड है जो कि 6.80 है। डिविडेंड यील्ड 3% का है, तो आप समझ सकते हैं आपके सेविंग अकाउंट से ज़्यादा रिटर्न दे रहा है। और आप देख सकते हो सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि इसकी बुक वैल्यू, इसकी बुक वैल्यू है 386 और स्टॉक ट्रेड कर रहा है 220 के आसपास, तो आप वो भी चेकआउट कर सकते हो। आरओआई वैसे भी काफ़ी अच्छी है, तो आरओई को लेकर भी आपके मन में कोई डाउट नहीं रहना चाहिए। आगे अगर हम लोग बात करेंगे तो कंपनी ने और बैंक ने सबसे शानदार जो चीज़ करी थी तो लास्ट क्वार्टर मैं दिखा रहा हूं, तो लास्ट चार क्वार्टर की मैं नेट प्रॉफिट की बात करूंगा तो ये देखिएगा 1200 करोड़, 1300 करोड़, 1600 करोड़ और 1900 करोड़। तो यानी कि लास्ट क्वार्टर में जहां पे कई बैंकों में पेन देखने को मिला था, इस बैंक में कोई भी पेन देखने को नहीं मिला था। तो इस बार तो कई सारे बैंक जो पेन में भी थे वो भी अच्छे रिजल्ट दे रहे हैं, तो ये बैंक भी काफी अच्छे रिजल्ट शो कर सकता है। तो ग्रोइंग बैंक है, अच्छे रिटर्न बना रहा है, अच्छे रिजल्ट बना रहा है। आगे मैं बात करूंगा अगर रेवेन्यू की, तो रेवेन्यू अगर आप देखेंगे तो 7000 करोड़ से 17, 17, 17, 18 हजार करोड़ हो चुके हैं, तो वहां पे एक बहुत बड़ी राहत मिली है। तो आप देख सकते हैं जो इंटरेस्ट है वहां पे बहुत बड़ी राहत मिली है। तो इस तरीके से बैंक ने अपने आप को रिबाउंड करा है, वो जो कि सबसे अच्छी बात है। आगे अगर आप चेक चेकआउट करेंगे allocation of share holding pattern, तो यहाँ पे देखिएगा शानदार है, यहाँ पे एफ आई आई शानदार है, डी आई आई शानदार है और पब्लिक भी आपको देखने को मिल रही है। अब आगे बात करेंगे, बैंक का नाम है केनरा बैंक और आप देखेंगे ये भी काफ़ी अच्छा बैंक वर्क करता है, पब्लिक सेक्टर का बैंक है और क्योंकि चार क्वार्टर से काफ़ी स्ट्रेंथ स्ट्रांग है तो इनके क्वार्टर के रिजल्ट भी 25 जुलाई को आपको देखने को मिलने वाले हैं। और 25 जुलाई को अगर ये आउट परफॉर्म करते हैं अपने रिजल्ट्स के साथ तो बैंक में मोमेंटम 2-3% का आपको देखने को मिल सकता है। ये पर्टिकुलर अपडेट है। इसके अलावा देखिएगा लगातार रेवेन्यू इंक्रीज करे हैं, लगातार प्रॉफिट इंक्रीज करे हैं जैसा कि आपने देखा।
और इस पर्टिकुलर बैंक ने सिक्स मंथ में नौ परसेंट के रिटर्न बना के दिए, जहां पे पिछले छः महीनों में किसी भी बैंक ने इतने अच्छे या ठीक ठाक रिटर्न देखने को नहीं मिले, कम दिखे। तो उन पर्टिकुलर टाइम में भी इन बैंकों ने एज सच कोई बड़ा फॉल भी नहीं दिया है और कोई बड़ा एज सच देखेगा यहाँ पे रिस्क फैक्टर भी नहीं है, क्योंकि लगातार स्लो ग्रोथ से ही धीरे धीरे आगे बढ़ रहे हैं। तो वीडियो अगर अच्छा लगा है और आप चाहते हैं कि ऐसे और बैंकों के रिजल्ट बताए जाएं तो वीडियो के नीचे कमेंट करके यस जरूर लिखिएगा। Thank you so much.